तो हेलो दोस्तो में रितियस कुमार स्वागत है आप सभी को डीजे पंकच फ्रोडक्शन के और एक नीव वीडियो में फिलाला भी आच चुके हैं फिर से हम लोग डाल टेन गंज और बहुत भाई लोग कमेंट कर रहे थे कि हम लोग का जो प्राइज मिला था वो प्राइज और हम सभी का मेंगाते हैं तो यह कुछ इस तरह से देखिए समाल के रखे हुए लोग तो चलिए अभी क्या कुछ बात होता आप लोग के इस ब्लोग में देखने को मिल जाएगा तो नमस्का दोस्तों मैं डीजे पंकच और आज हम लोग फिर आएं एक बार बेरिया चोक में जो कि आप लोग डाल टेने का जो जानते ही होंगे रोट सो देखें होंगे काफी बढ करते हैं कि किस तरह का इन लोग कहां से देखार कैसे कॉंटेक्ट के हमको बतेए भीया हम लोग जिनियस कलम में दुर्गा पूजा में जैसे प्लान बनाए कि हम लोग उस जैसे पिछले साल किये थे उससे बेहतर करें तो पिछले साल आप तो नहीं हा पाये थे रामनौमी स आप से हम लोग जुड़े हुए है तो इस बार आपके ही माध्यम से हम लोग यहां बुर्ज घलीफाग बना रहे हैं पंडाल और उसमें पूरा लाइटिंग का बेवस्था रहेगा जो पंकर जी पंकर जी चंदन कहा रही जो हमारे पूरिय स्टर जैसे रामनौमी में किये अच्छा लागेगा और इतना सुंदर और इतना अच्छा उसका वीडियो है हम लोगों के पास हम लोग वीडियो बहुत जल्दी रिलीज करने वाले हैं कि हां क्या यहां जिनियस कलम में होने वाला है लेकिन इस बार जो भी होगा उपंकर भी खुद बताएंगे कि क्या कर लुद्धाल यहां हम लोग बुर्ज खलीफा के तर्ज पे पंडाल का निर्मान कर रहे हैं जो 120 फिट हाइट रहेगा उसका और उस पूरे पंडाल में हमारी मां दुर्गा मां भी राजमान करेंगे और उसी में आप हैसो आपका लाइट सो रहेगा जिसके कि दोस्तों 120 फ बढ़िया बहुत बढ़िया पंकर टीजे आ रहे हैं और अपना पलामू में जल्वा बिखेर बिखेरेंगे इस बार नौरात पूरा अलबर इंडिया में इनका नाम हो गया है और इनका साउंड इस बार हम लोग का राम नौमी में हश्ट प्राइज जिता जिसके कारण हम इसलिए हम लोग को पसंद आया, इसलिए हम लोग पांकर भाईया को याद कि इस बार हम लोग का भी सहयोग किजिये और यहां पर कुछ हैसा किजिए जिससे ब लोग को लगे कि यहां जिनियस कलप कुछ mayonnaise अछम्य सब्सक्राइब करेंगे इनका पूरे सिस्टम हमारे साथ रहेगा दोस्तों जब की बड़ा नहीं रहेगा अच्छा रहेगा बेस्ट कॉलेटी करें रहेगा एक बार बोलिये दूर्गा माता होगी तो फाइनली दोस्ते यहां पर देख सकते हैं वेडिया चोक में अभी पंड बनना स्टाट हो गया है तो चलिए थोड़ा गोलु भया से पुछते हैं कि कैसे क्या लगाने वाले लाइटिंग यहां का लाइटिंग समालेंगे और साथ में हमारे आये हुए संजे भया वह भी काफी ज्यादा मेहनत करते हैं आप लोग वोकार वाला काम में देखे होंग लोग काम करके दिखाना पड़ेगा बात मेरा टीम यह बोल लोग वोलता है कि लाइक टेसल लग रहा हो इसा लग रहा है बोलने से नहीं होता है मैनत हम दो जानते है कि स्टैप का लगता कोई उल्टा फूल्डा बोले कि इसे लगाना बांधो ना बाई तब ना पता नहीं लेहन हम दो चाहते कि बोलेंगे नहीं बारीवर करके दिखाएंगे और हम ऐसा करते ही है और हम ऐसा करेंगे तो दोस्तों कुछ यही तस्षीन हम लोग का यहां पर देख सकते हैं काफी खतरना कभी पंडाल का काम चल रहा है जो और सो क्यूंकि जाता ताइम तो और पचा हुआ नहीं है और यहां हम लोग का बेडिया चोक और यहां मन्रोग का मंदिर जिसमें टोफी रखा हुआ था तो फाइनली दोस्तों यहां पर जो है हम लोग का एक क्लिप शूट गया था जो कि अंकित भया का क्लिप ता तो अंकित भया इधारे देख सकते हैं वहां पंकज का लवेर हूं मैं बताना चाहता हुआ कि इस बर बुज कहलीफा का लाइटिंग करने जा रहा है डीजे पंकज जो छंधन की अरी बोकारो से आ रहा है और आगले साल भी डीजे पंकज रामनमी का काम करके गए हुए ते डालटेंगेंचे इस साल भी रामनमी आ रहा है देखते हैं आगे क्या होता है दसरा का आने वाला है कमिंग सून में है और गोलु दादा हमारे लाइटिंग में रहेंगे चलो धन्यवाद भाई थैंक यू